Hello doston khempur repair YouTube channel में आपका बहुत बहुत swagat hai. दोस्तों आज हम कोई रिपेयर का video नहीं बनाने वाले हैं। आज का video बहुत ही खास होने वाला है और इस तरह के video मैं चैनल पर बहुत ही कम बनाता हूं। दोस्तों इस video से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, इस video को आप कंप्लीट जरूर देखें। दोस्तों आज मैं आपको USB के कई तरह के remote दिखाने वाला हूं और उनके price भी बताने वाला हूं। तो दोस्तों video पर आप बने रहें। नमस्कार दोस्तों, चलिए video को शुरू करते हैं। यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे पहला हमारे पास ये remote है और ये काफी ज्यादा पॉपुलर है। आपने भी इस remote का कभी ना कभी यूज जरूर किया होगा। दोस्तों अगर हम इसके price की बात करें तो लगभग ये 20 से 25 रुपए के बीच में जो है मार्केट में मिलता रहता है। इसकी क्वालिटी भी ठीक ठाक है और आप देख सकते हैं कि इसमें यहाँ पर जो की है वो मतलब एक तरीके से एक आप देख सकते हैं कि चिपकी हुई है एक शीट और उस पर ही इसके की लगे हुए हैं। ये सेम मोबाइल के कीपैड की तरह ही वर्क करता है, आप देख सकते हैं। और इसमें जो बैटरी लगती है वो यहाँ पर एक मिनी बैटरी 20-25 का यूज़ किया गया है। आगे मैं आपको इसकी बैटरी भी दिखाने वाला हूं और उसका price भी आपको बताऊंगा। दोस्तों इसके बाद चलिए हम एक और remote ले लेते हैं और आप देख सकते हैं कि ये remote जो है हमारा, ये भी USB remote है और इन दोनों में आप देख सकते हैं ज़्यादा कुछ फर्क नहीं है। बॉडी इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और कीपैड की बात करें तो इसमें जो कीपैड का यूज़ किया है वो किया है रबर वाला। तो दोस्तों ये कीपैड मुझे काफ़ी पसंद आया और इसकी क्वालिटी जो है वो ज़्यादा अच्छी है इस remote के मुकाबले। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि remote ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, थोड़ा मोटा भी है और इसमें भी वही सेम बैटरी 20-25 का यूज़ किया है। दोस्तों ये remote आपको मार्केट में लगभग 30 रुपए का मिल जाता है। और देखिए दोस्तों ये इसकी बैटरी है। अगर आपके remote की कभी कोई बैटरी ख़राब हो जाती है, आप देख सकते हैं सी आर बीस पच्चीस है और ये मार्केट में आपको 5 से 10 रुपए की बैटरी मिल जाती है। ये सिंगल बैटरी 3 वोल्ट की होती है। और दोस्तों इसके साथ ही हम आपको एक remote और दिखाते हैं। देखिए हमारे पास एक और remote है, आप देख सकते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। यहाँ पर इसका लुक भी काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है, ये पकड़ने में भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पर फील कर रहा है, ठीक है। और अगर हम इसके कीपैड की बात करें, कीपैड भी काफ़ी अच्छा है, फंक्शन इसमें सारे ही हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो बैटरी लगती है वो लगती है ट्रिपल ए की दो बैटरी। आप देख सकते हैं ट्रिपल ए की यहाँ पर दो बैटरी लगाने का इसमें ऑप्शन है। दोस्तों इसकी लाइफ सबसे ज़्यादा है क्योंकि इसमें बैटरी काफ़ी ज़्यादा बड़ी आ जाती है। अब दोस्तों चलिए हम इसकी बैटरी भी दिखा देते हैं। देखिए इस तरह की बैटरी होती है, ये अलग-अलग कंपनियों की होती हैं। ये बैटरी फ़िलहाल मेरे पास आप देख सकते हैं कि किसी ब्रांड की नहीं है, लोकली बैटरी है ये, और मगर वोल्ट इनमें भी पूरे ही होते हैं।
दोस्तों, आप चाहें तो इसमें किसी ब्रांड की बैटरी भी लगा सकते हैं। अगर हम इसके प्राइस की बात करें दोस्तों, ये लगभग आपको 35 से 40 रुपए में मिल जाता है। इसकी क्वालिटी सबसे ज़्यादा अच्छी है। दोस्तों, ये जो मैं आपको remote दिखा रहा हूँ, ये तीनों remote आप किसी भी USB पर लगा सकते हैं। ये हर USB प्लेयर पर काम करते हैं, चाहे आपके पास मिनी Bluetooth हो या फिर आपके पास एम्पलीफायर हो या फिर आपके पास किसी भी तरह का होम थिएटर वगैरह में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको कौन सा remote पसंद आया और कौन सा remote आप यूज़ करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.